Hello friends and welcome back to Chikki's Biology another video tutorial. In this video I am going to discuss about where to apply with less GATE score. अगर आप लोगों का GATE score less है तो आप लोग कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं for PhD and MTAC or MS. ठीक है तो friends आप लोग GATE के थुरू आप लोग 3 कोर्स में admission ले सकते हैं, आप लोग MTAC कर सकते हैं, GATE के थुरू आप लोग PhD कर सकते हैं, आप लोग MS कर सकते हैं, Master of Science आप लोग कोर्स कर सकते हैं, ठीक है तो friends आप लोग GATE के थुरू बहुत सारे कोर्स आप लोग कर सकते हैं, बट अगर आप लोगों का जो gate का score अगर वो less है तो ये आप लोगों के लिए problem है आप लोग जानते हैं बट आप लोगों को परेशान नहीं होना है आप लोगों को यहाँ बिल्कुल भी overthink नहीं करना है क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बदाऊंगा कि आप आप लोगों का जो काम था करने का ठीक है आप लोगों का जो task था आप लोगों ने वो किया आप लोगों ने मैनुद की आप लोगों ने अपना exam दिया बट अब अगर आप लोगों का जो score है अगर वो less है तो इसमें आप लोग अब कुछ नहीं कर सकते हैं इसको आप आप लोगों को बिल्कुल भी यहां पर प्रेशान नहीं होना है आप लोगों को ओवर्थिंक यहां पर नहीं करना है बस आप लोगों को यहां पर पूल माइंड होके आराम से आप लोगों को सोचना है अब अगर आप लोगों का जो गेटी स्कोर है अगर वो लहस है तो आप आप लोग किसी भी NIT में आप लोग apply कर सकते हैं या हमारी जो new IIT होती हैं जो नई IIT हमारी अभी खुली है जो नई IIT हमारी अभी start हुई है उनसे भी IIT में आप लोग apply कर सकते हैं आप लोग किसी भी NIT में आप लोग apply कर सकते हैं आप लोग के जितनी भी हमारे जितनी भी हम सबी colleges में भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और वहां पे भी आप लोगों को जो stipend है आप लोगों का 12400 जो पर मंत मिलता है वो stipend आप लोगों को मिलेगा तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है और अगर आप लोग एक जगह पर आप लोग हो जाते हैं आप लोग एक जगह पर एडमिशन ले लेते हैं तो आप लोगों के माइंड से एक जो बर्डन होता है वो वहां पर रिलीज हो जाता है तो आप लोग फर्दर नेक्स्ट येर आप लोग दुबारे से फिर गेट का एकजाम आप लोग फॉम बरें उसका देन फिर आप लोग प्रिपरेशन करें और एक चीज़ और में आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप लोग ये सोच कि कि मेरा तो गेट का जो इसकोर है वो लैस है और आप लोग घर बे बैड़ जाएंगे ठीक है तो इससे कुछ नहीं होने वाला है इससे आप लोगों की जो प्रोब्लम्स है वो और ज्यादा ज्यादा आप लोगों की बढ़ेंगी ठीक है तो आप लोगों को क्या करना है कि क आप लोगों की activities हैं जो आपके future से related हैं उन से भी activities में आप लोग उस पैसे को अच्छे से use कर सकते हैं और आप लोग फरदर आगे बढ़ने के लिए आप लोग वहाँ पर try कर सकते हैं क्योंकि अगर आप लोग घर पर बैठ जाते हैं या आप लोग किसी दूसरी लाइन में यूनिवस्टी में या किसी भी central level की यूनिवस्टी में आप लोगों का apply करना है और वहाँ पर अपने course को start करना है देन उसके साथ साथ महीं आप लोगों को अपनी दुबारा से preparation करनी हैं क्योंकि अगर आप लोगों को एक बार एक stand मिल जाता है तो आप लोग महाँ पर औ और आप लोग आगे आगे बढ़ सकते हैं अगर आप लोग एक जो stand होता है ठीक है कि stand पर आप लोगों के लिए जो मुस्किले हैं वो और महाँ पर बढ़ जाती है तो first of all आप लोगों को एक stand चाहिए जहां पर आप लोग आराम से खड़े हो सकें आप लोगों को एक stand की जरुत होती है तो stand जो है आप लोगों को मिल जाएगा gate अगर gate का score आपका sorry अगर low भी है तो आप लोगों को stand easily मिल जाएगा फरदर आप लोग ट्राई कर सकते हैं आगे तो ये बात होगी कि आप लोगों को क्या करना है अगर आप लोगों का gate score low है ठीक है तो friends से कुछ students ऐ ऐसे भी होते हैं कि gate score low होने के बावजूद वो लोग preparation नहीं करते तो ये भी उनकी बहुत बड़ी mistake होती है तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए उनको further try करना चाहिए ठीक है चुकि आज आपका level उतना नहीं है आज आपकी knowledge उतनी नहीं है बट अगर आप लोग उसके लिए further try करते रहेंगे तो एक time ऐसा आजाएगा कि आप लोगों को सब कुछ मिलेगा जो आप लोग चाहते हैं ठीक है और एक और मैं आप लोगों के साथ में आपे crucial point discuss करना चाहता हूँ कि जो mtech के लिए जब आप apply करते हैं IIT में ठीक है तो IIT में आप लोगों का admission नहीं हो पाता ठीक है तो क्या है कि आप लोगों को PhD के लिए भी apply करना चाहिए direct PhD भी बिलती है IIT में गेटी स्कोर के तुरू आप लोग जानते भी होंगे तो कई बार ऐसा होता है कि जो PhD का जो gate का score होता है वो less जाता है mtech की प्रेक्षागर हम लोग उसकी वहाँ पे उसकी analysis हम लोग करे ठीक है तो कहीं बार क्या होता है कि कुछ students को mtech के लिए call नहीं आती किसी भी IIT से बटे PhD के लिए call आ जाती है तो आप लोगों को PhD के लिए भी apply करना है अगर आप लोगों को यह नहीं ठीक करना है अपने mind में कि जब मेरा gate का score low है तो मुझे PhD के लिए apply नहीं करना चाहिए मैं तो सिर्फ mtech के लिए apply करूँगा मुझे तो mtech की करना है यार जब तुम लोगों को direct PhD मिलेगा तो तुम लोग क्यों mtech के पीछे भाग रहे हो ठीक है जब direct PhD मिलेगा तो तुम लोग तुम लोग वेस्ट कर रहे हो ठीक है और वो भी तुम्हें low gate score पे तुम्हें call आ र तुम्हें इंटर्वियू के लिए बुलाया जा रहा है तुम्हें written test के लिए बुला जा रहा है और अगर मैं रेपोटेटीड जो IIT हैं जैसे IIT Bombay, IIT khadagpur, IIT gohaati, IIT madras तो यह जितनी भी रेपोटेटीड IIT है जितनी भी top 1, top 2, top 3 sorry IIT है यह जो less gate score पे पे पीएशडी के के लिए क़ल करती हैं एंटेल के केस में हाई हाई स्कोर पे penalty के स्कोर करती है यहां पर चुरूरोगे को रचे नहीं है आप लोगों को बिल्कुल भी डिप्रेस नहीं होना है आप लोगों को बिल्कुल भी ओवर्थिंक नहीं करना है और अगर आप लोगों को पीशडी में भी एडमिशन नहीं मिलता तो जोसे मनें आप लोगों को बता है कि आप लोग एनाइटी के लिए आप लोग अपलाई करें आप लोग किसी भी स्टेट लेवल के उनिवस्टी के लिए अपलाई करें आप लोग किसी भी सेंटरल लेवल के उनिवस्टी के लिए अपलाई करें इस फ्रेंड्स उसको वीडियो के नीचे कमेंट बॉप्स में टाइप करें थैंक यू फॉर वाचिंग और सब्सक्राइब दा चैनल